नमस्कार दोस्तों, आज की नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मेरा नाम है रविंदर। दोस्तों आज की वीडियो मैं आपको बताऊंगा कि जियो के डिस्ट्रीब्यूटर Jio Pos Plus की आईडी नहीं बना रहे हैं। यदि उनके पास कोई रिटेलर जाता है तो वो उनके लिए जियो पोज लाइट का अकाउंट बना रहे हैं। दोस्तों ऐसा जियो के डिस्ट्रीब्यूटर क्यों कर रहे हैं और दोस्तों यहाँ पर जो उनको क्या बेनिफिट है जियो पोज लाइट का अकाउंट बनाने में, तो आज की वीडियो मैं आपको बहुत बारीकी से इन्फॉर्मेशन दूंगा इस वीडियो के माध्यम से। तो दोस्तों चलिए वीडियो में बने रहना, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिए और यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और कमेंट करके दोस्तों जरूर बताइएगा कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा है। और यदि आपने अभी तक मुझे Telegram चैनल पर ज्वाइन नहीं किया है तो मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, लिंक पर क्लिक करें और आप भी ज्वाइन हो जाए मेरी Telegram की फैमिली में भी। दोस्तों यहाँ पर जो है मेरी काफ़ी ज़्यादा लोगों से बात हुई थी कि उन्होंने बताया कि सर हमारे जो डिस्ट्रीब्यूटर हैं, जब हम उनसे मिलने के लिए गए पूरी इन्फॉर्मेशन लेने के बाद कि डिस्ट्रीब्यूटर का ऑफिस वहाँ पर है, तो दोस्तों वहाँ पर पहुँचने के बाद हमें पता चला कि जो हमारे जो डिस्ट्रीब्यूटर हैं वो हमको Jio Pos Plus की आईडी नहीं दे रहे हैं, वो हमको जियो पोज लाइट का अकाउंट बनाने के ब, बनाने के लिए कह रहे हैं कि हम आपका जियो पोज लाइट का अकाउंट बना देंगे। अब दोस्तों यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटर ऐसा क्यों करते हैं, उसके दोस्तों दो बड़े कारण होते हैं कि जियो के डिस्ट्रीब्यूटर किसी नए रिटेलर को आईडी क्यों नहीं देते हैं। दोस्तों मान लीजिए यदि आपकी शॉप पर कोई बंदा आता है जियो कंपनी का, वो बोलता है कि आपको जियो पोज प्लस की आवश्यकता है कि आप जियो के रिटेलर बनना चाहते हैं। दोस्तों यदि आपको इस प्रकार से अकाउंट मिलता है तो आपको hundred percent Jio P O S plus की आईडी दी जाती है। लेकिन दोस्तों यदि आप किसी जानकार के थ्रू वहां पर जाते हैं तब आपको जियो पोज प्लस की आईडी दी जाती है, क्योंकि दोस्तों किसी के सहारे से वही बंदा जा पाएगा जो काम करेगा। अब यहाँ पर दोस्तों जियो पोज प्लस की आईडी ना देकर जियो के डिस्ट्रीब्यूटर जियो पोज की आईडी क्यों देते हैं, उसके दो बड़े कारण होते हैं। सबसे बड़ा पहला कारण, मान लीजिए आपकी एज अठारह, उन्नीस, बीस या पच्चीस तक आपकी एज है, तो दोस्तों ऐसे में जो डिस्ट्रीब्यूटर उनका भरोसा नहीं करते हैं कि ये रिटेलर जो है काम कर पाएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो है यदि आपको रिटेलर बना दिया जाता है कि डिस्ट्रीब्यूटर पहले देखते हैं कि ये काम यदि बढ़िया करते हैं तो दोस्तों आपका जो है साथ के साथ आपका कुछ महीने बाद जियो पोज प्लस का अकाउंट बना दिया जाता है। और दोस्तों मान लीजिए आपके एरिया के डिस्ट्रीब्यूटर आपको जियो पोज लाइट का अकाउंट बना के दे देते हैं, तो आपको जैसे मान लीजिए कुछ रिटेलर ये सोचते हैं कि वहां पर जो है छह परसेंट या पांच परसेंट का कमीशन है, लेकिन जियो पोज लाइट में चार परसेंट का कमीशन दिया जाता है। तो दोस्तों आप घबराए नहीं, यदि आप जियो पोज प्लस के रिटेलर ना बने और यदि आपका डिस्ट्रीब्यूटर आपको जियो पोज लाइट का अकाउंट दे देता है तो दोस्तों आपको जो है सिम में प्रॉब्लम नहीं होगी। क्योंकि गाइस यहाँ पर बहुत सी जगह ऐसा देखा गया है कि जियो पोज लाइट के रिटेलर को डिस्ट्रीब्यूटर सिम नहीं देते हैं, उनको जो है जियो यानी जेसी एंड जियो सेंटर जाना पड़ता है और वहां से सिम खरीदनी पड़ती है। तो दोस्तों यहाँ पर एक तो कारण ये हो गया कि वो जियो पोज प्लस के नए रिटेलर को यानी कि जियो के यदि कोई रिटेलर जियो का नया रिटेलर बनना चाहता है तो उनको इसलिए जियो पोज प्लस का नया अकाउंट नहीं दिया जाता, उसके बदले उनको जियो पोज लाइट का अकाउंट दिया जाता है। दूसरा बड़ा कारण यह है कि यहाँ पर कंपनी की तरफ से कुछ पॉलिसी है, कुछ नियम है कि जियो पोज प्लस के यानी कि जियो के जो रिटेलर हैं या जियो के जो डिस्ट्रीब्यूटर हैं उनको जो है कंपनी की तरफ से एक एक नोटिफिकेशन आता है, यानी कि कुछ आ, सवाल जवाब आते हैं कि यहाँ पर उनसे कहा जाता है कि आपको साथ के साथ जियो पोज प्लस के अकाउंट के साथ साथ रिटेलर का जियो पोज लाइट का अकाउंट बनाना कंपलसरी है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है इसीलिए जो है वो जो उनके पास कोई भी नया रिटेलर आता है तो वो उनकी जियो पोज प्लस की आईडी ना बनाकर जियो पोज लाइट की आईडी बना देते हैं और जो उनकी पीआरएम आईडी होती है उसको अपने वहाँ पर सिस्टम में दर्ज कर देते हैं और कंपनी को फॉरवर्ड कर देते हैं कि हमने जो है ये एक नया रिटेलर बनाया है जियो पोज लाइट का। तो दोस्तों यदि आप एक जियो पोज प्लस के रिटेलर हैं कमेंट करके जरूर बताएं। यदि आप एक जियो पोज लाइट के रिटेलर हैं तो आपको आपका अकाउंट आपने खुद से क्रिएट किया है या आपने अपने नज़दीकी डिस्ट्रीब्यूटर से क्रिएट किया है। तो दोस्तों ये कारण था कि यहाँ पर जियो के डिस्ट्रीब्यूटर रिटेलर को जियो पोज लाइट का अकाउंट इसलिए बना बना रहे हैं। और दोस्तों जब आप जो है काम पूरी तरीके से करने लगे तो आप जो है अपने एफ एस सी से या डी एस सी से कॉन्टैक्ट करके और दोस्तों यहाँ पर अपने अपने पोज को जो है जियो पोज प्लस बनवा सकते हैं और जियो पोज लाइट का भी अकाउंट आपके पास रहेगा और जियो पोज प्लस का भी अकाउंट। यदि किसी दिक्कत या किसी परेशानी की वजह से, जैसे कि मान लीजिए कोविड की थर्ड वेव आ जाती है तो दोस्तों यहाँ पर जो है रिटेलर को जो है बैलेंस में प्रॉब्लम ना हो, वो यू पी आई के थ्रू एड बैलेंस कर सकें, तो दोनों पोर्टल जो है रखने कंपलसरी कर दिए हैं कंपनी की तरफ से। तो दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप समझ गए होंगे कि कंपनी जियो के डिस्ट्रीब्यूटर जियो पोज लाइट का अकाउंट क्यों बनाते हैं। तो दोस्तों चलिए आज की वीडियो में इतना ही, मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।